भाई साहब नमस्कार, हम Gaon Wale Reporter विष्णु प्रभाकर और आप सबका स्वागत करते हैं। फिल्म इंडस्ट्री की जब बात होती है तो कुछ कलाकारों का नाम चाहे कुछ भी हो, लेकिन उनकी अदाएं हम सबके जहन में आ जाती हैं। भोजपुरी इंडस्ट्री के एक ऐसे कलाकार जो अपनी अदा से लोगों को दीवाना करते हैं। अक्सर फिल्म की हीरोइनें ही दीवाना करती हैं, लेकिन ये मेल कलाकार हैं और अपनी अदा से लोगों को दीवाना करते हैं। मैं इनको ज्ञानी कहता हूँ क्योंकि एक फिल्म में इनके देखा था और इसमें निरहुआ जो भोजपुरी के जुबली स्टार जिनको कहा जाता है, इनके एक सवाल से वो करोड़पति बन जाता है। तो अब सोचिए कितने बड़े ज्ञानी हैं। खैर, मैं इनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और आज मुझे मौका मिल गया है इनका इंटरव्यू करने के लिए। Sanjay Pandey जी हैं हमारे साथ और प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या में आए हैं। सबसे पहले तो सर का स्वागत करते हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you so much.
कैसे हैं, क्या हाल चाल है और अयोध्या में आकर कैसा लग रहा है?
बढ़िया लग रहा है। मैं अयोध्या में तो कुछ दिन पहले आया था ही मैं फिल्म वो कल्लू की दुल्हनिया की शूटिंग करने, और तब पहली बार आया था मैं।
जी। जी जी जी। अच्छा।
अभी ये सेकंड टाइम है, इस बार इस अवार्ड फंक्शन में आया हूँ। तो अयोध्या में आके तो मतलब अद्भुत है कि मतलब बहुत ही धार्मिक और सांस्कृतिक नगरी है, प्रभु राम की नगरी है। तो यहाँ तो एक अलग ही फील है, अलग एहसास है और बहुत पॉजिटिव वाइब्रेशन है सब कुछ।
जी जी। हाँ, फिल्मी अवार्ड जो होते हैं सर, अक्सर फिल्मी लोग ही प्रेजेंट करते हैं, लेकिन यह सरस सलील मैगजीन कर रहा है भोजपुरी सिने अवार्ड, एक समय भारत की प्रसिद्ध मैगजीन, और भोजपुरी के लिए कितनी अच्छी बात है।
ऑब्वियसली भोजपुरी के लिए दो कई बातें अच्छी हैं कि ये बॉम्बे से बाहर अयोध्या में और उत्तर प्रदेश में, मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश में आ, कोई अवार्ड नहीं होता।
जी। जी सही।
बहुत पहले हुआ होगा, लोग यूपी और देश के बाहर करते हैं, लेकिन मुझे लगता है जहाँ फिल्में देखी जाती हैं, जहाँ बोली जाती हैं, जहाँ के दर्शक हमसे जुड़े हैं, उनके बीच में अवार्ड करना एक अलग बात है।
हाँ। हम्म। जी।
तो ये इस दृष्टि से भी पहला अवार्ड है कि ये अयोध्या में हो रहा है।
हाँ।
प्लस एक बहुत ही प्रसिद्ध पत्रिका सरस सलील जो हम बचपन में पढ़ा करते थे, अभी भी पढ़ते हैं, वो आयोजित करवा रही, तो दोनों बातें अपने आप में बहुत अच्छी हैं।
जी जी। हाँ। अच्छा सर, अ, कलाकार कहा जाता है, कलाकार सम्मान का भूखा होता है और ये कहीं ना कहीं सत्य है। तो इस अवार्ड का कितना बड़ा रोल होगा ताकि तमाम बहुत सारे कलाकार हैं और आपसे तमाम पूर्वांचल के कलाकार, तमाम ऐसे लोग हैं जो प्रेरणा लेते हैं आप जैसे कलाकारों से, तो अवार्ड का कितना बड़ा महत्व होता है एक अ, अवार्ड शो में?
अवार्ड का बहुत बड़ा महत्व होता है, बशर्ते कि ये पहले तय हो कि अवार्ड कितनी ईमानदारी से दिया जा रहा है, ये पहली शर्त होती है उस अवार्ड की।
हाँ। अच्छा।
और दूसरा प्रोत्साहन तो मिलता है और बहुत प्रोत्साहन मिलता है।
हम्म।
एक नए कलाकार को अगर अवार्ड मिलता है तो उसके लिए वो संजीवनी जैसा काम करता है। और उसके बाद जो है कि एक आप ये कहिए कि उसके काम का जो पारिश्रमिक है वो पैसे की अपेक्षा इसमें जो मिलता है तो वो सम्मान जिसकी कोई कीमत नहीं, जिसे आप पैसों से नहीं तोला जा सकता, अनमोल है।
अनमोल।
अगर वो अवार्ड ख़रीदने जाएंगे तो बहुत महंगा नहीं है, लेकिन जब वो हाथों में आता है तो अनमोल हो जाता है, तो बहुत कीमत है उसकी।
जी। बिल्कुल। सर, भोजपुरी सिने अवार्ड की हम बात कर लेते हैं। Sanjay Pandey साहब जब पर्दे पे आते हैं तो तालियां और सीटियाँ बजने लगती है, एक अजब फीलिंग आती है। और आज आपको तमाम लोग रियल में देखने वाले हैं, अक्सर लोग सिनेमा पे ही देखते हैं, तो आज क्या धमाल मचाने वाले हैं, क्या परफॉर्मेंस है आपके?
मेरा कोई परफॉर्मेंस नहीं है, मैं, हम विलन हैं, हम तो पत्थरों मचाएंगे तो लोग भाग जाएंगे। हीरो लोग हैं, हीरो हीरोइन हैं, वो परफॉर्म कर रहे हैं।
जी जी।
और चूँकि मैं बहुत शॉर्ट नोटिस में आया और मेरा शूट था, उस शूट को कैंसिल करना पड़ा मुझे।
जी जी।
बनारस में आज मेरी शूटिंग स्टार्ट थी, वो शूटिंग कैंसिल करके फिर मैं आया, वो कल से ज्वाइन करूँगा।
अच्छा अच्छा।
और इधर लगातार बहुत दिनों से व्यस्तता की वजह से टाइम नहीं मिला कि मैं कोई परफॉर्मेंस तैयार कर पाऊँ।
अच्छा।
मैंने किया, एक बार किया था भोजपुरी अवार्ड में, बट उस तरीके का किसी ने ऑफ़र भी नहीं दिया और मैं भी थोड़ा सा टाल गया।
जी जी। अच्छा।
तो मेरी परफॉर्मेंस वही है कि मैं कितनी शांति से खुद से खुद को अवार्ड लेते तो देख नहीं सकता, दूसरों को अवार्ड लेते देखूं और तालियां बजाऊं, वही मेरी परफॉर्मेंस है आज की।
जी जी। हाँ। तो आज कुछ उपद्रव नहीं करने वाले हैं आप?
नहीं, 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 बहुत शांति से, हम रियल लाइफ के बड़े शांत गंभीर लोग हैं, पर्दे पे बस आतंक मचाते हैं, तो बहुत प्यार से देखूंगा अवार्ड को आज।
अच्छा। भोजपुरी सिनेमा के आप जाने माने कलाकार हैं, चाहे वो कोई भी बड़ा स्टार हो जिसके साथ आप काम न किए हों, और सबको सब फिल्मों में आपको देखा जाता है और आपके अंदाज़ को लोग पहचानते हैं और आपके एक्टिविटी को फॉलो करते हैं। चाहे वो खेसारी लाल यादव की बात करें, दिनेश लाल यादव की बात करें, रवि किशन की बात करें, सबके साथ आपने काम किया है। इन दिनों विगत 10 से 15 दिनों से लगातार भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में वाद विवाद का दौर चल रहा है। ऑनलाइन मंच चालू हो गया है, लड़ाई झगड़ा और तमाम बातें आ रही हैं। अभी हाल में खेसारी लाल यादव जो भोजपुरी के सुपरस्टार हैं, उनका कहना है कि मुझे सुशांत सिंह राजपूत बनने पर मजबूर मत किया जाए, तो वहीं Kajal Raghwani कहती हैं khesari ने मुझे धोखा दिया है। आप इस बयान को सर कैसे देखते हैं एक कलाकार के रूप में?
मुझे लगता है कि बड़ा व्यक्तिगत सा मामला है ये, और ये दुखद है कि ये सोशल मीडिया के मंच पे आता है मामला, क्योंकि जब दो लोग एक दूसरे से जुड़े होते हैं तब वो बड़ा उनकी आपसी समझदारी, आपसी सहमति से चीज़ें होती हैं।
हाँ।
तो जब सहमति सार्वजनिक नहीं की तो असहमति को सार्वजनिक क्यों करना?
जी। क्यों करना?
जिस तरीके से आपकी अंडरस्टैंडिंग थी, अगर चीज़ें नहीं जम रही, नहीं चल रही, तो उसको एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के तहत करना चाहिए। दोनों समझदार लोग हैं। चूँकि मैं बहुत ज़्यादा इनके मामले में कुछ जानता नहीं हूँ, इसलिए मेरा कुछ टिप्पणी करना मतलब ऐसा लगेगा कि बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना।
अच्छा। अच्छा।
तो आप दीवाना नहीं होना चाहते हैं?
नहीं, क्योंकि मुझे जानकारी नहीं है ना चीज़ों की उस, उस तरीके से।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
अगर मैं उनके बीच का माध्यम रहा हूँ, मीडिएटर रहा हूँ, मुझे दोनों अपनी बातें शेयर करते रहे हूँ, तो मेरे मैं कुछ बोलूँगा।
जी। जी जी। जी जी।
लेकिन जब उनसे मेरी उस तरह वो मेरा सम्मान करते हैं, काजल मेरा सम्मान करती हैं, khesari मेरा सम्मान करते हैं, तो मैं क्या स्टेटमेंट दे दूँ उस पर, बताइए ना।
जी। जी। सर आप सैकड़ों से ज़्यादा मुझे लग रहा है फ़िल्म किए होंगे।
मेरा कोई हक नहीं बनता। चार सौ।
चार सौ से ज़्यादा फ़िल्म किए हैं और आपका हर एक अदा से लोग वाकिफ़ हैं, अलग अलग नाम से अलग अलग अंदाज से आप जाने जाते हैं। कौन सा एक ऐसा कैरेक्टर आपके फिल्मी करियर में जो आपके सबसे दिल के करीब रहा?
दिल के करीब मेरे तो बहुत सारे किरदार हैं, चार सौ फ़िल्मों में से कोई एक फ़िल्म गिनाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन ये है कि वो किरदार पूछिए तो मैं बताऊं कि जिन किरदारों की वजह से एक पहचान मिली या ऑडियंस ने जाना, तो पहला सबसे पॉपुलर किरदार था nirahua hindustani का बबलू यादव।
nirahua hindustani. जी।
उसका वो टोन बड़ा अच्छा लगा था, गोड़ लगा था नहीं चच्चा जो था, वो चच्चा टोन अच्छा लगा।
हाँ हाँ।
फिर राजा बाबू बहुत बड़े, हाँ हाँ हाँ, तो राजा बाबू और बंधन, nirahua hindustani वन टू थ्री तीनों, और अभी फिल्म आई हम मैं सहरा बांध के आऊँगा, उसका किरदार लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है।
आजकल गांव में लोग कॉपी भी करते हैं आपके इस अंदाज को। जी। हाँ। जी जी।
ये कुछ किरदार हैं जो ऑडियंस को बहुत टच कर रहे हैं, ऑडियंस को पसंद आए हैं।
nirahua hindustani में सर आपका एक कैरेक्टर था निरहुआ जो कौन बनेगा करोड़पति खेलने जाते हैं और आपके एक सवाल से करोड़पति बन जाते हैं, तो मैं आपको ज्ञानी ही मानता हूँ और आपके अंदाज इसलिए मैंने आपको ज्ञानी कहा है और कि हाँ जी जी जी।
हाँ, राजा बाबू का था, राजा बाबू में वो तो डायलॉग राइटर और डायरेक्टर का था, रोहित शर्मा वाला, वो कहते अपने आप के रोहित शर्मा बुझता रहे। हाँ हाँ
तो जो आपका दुश्मन रहता है आप उसको भी करोड़पति बना देते हैं, तो आपका दिल कितना बड़ा है, इसलिए मैं आपको ज्ञानी कहा हूँ, उसको आप अन्यथा मत लीजिएगा।
हाँ, वो जीत जाता है, जीत जाता है, हाँ। हाँ। नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
जी अब मैं फिल्मी इंडस्ट्री में तमाम जो वाद विवाद जोड़ियों का जो दौर चल रहा है, पॉलिटिक्स चल रहा है, वो तो चलता रहेगा। आपके साथ ताकि जो स्ट्रगल का दौर, आज आप जाने माने कलाकार हैं सर, कभी ताकि मुंबई इंडस्ट्री, आप आजमगढ़ के रहने वाले हैं और मुंबई गए हैं, जब मुंबई का नाम लोग सुनते हैं तो मन में डर आ जाता है, मुंबई कैसे अपने आप को इस्टेब्लिश किया जाएगा। तो आज आप चर्चित हैं, लोग आपसे प्रेरणा लेते हैं, तो कभी ऐसा लगा संजय पांडे को मैं हार रहा हूँ, मैं थक रहा हूँ?
हाँ, ये शहर, मुंबई शहर एक बार तो आपको डराता है, एक बार तो ऐसा आता है जब आपको लगता है कि अब कुछ हो नहीं पाएगा।
डराता है ना?
लेकिन मैं छत पे चढ़ने से पहले वो जो बांस की सीढ़ी है उसको गिरा के जाता हूँ कि उसके बाद ऊपर ही जाना है।
अच्छा। ऊपर ही जाना है।
वो सीढ़ी को पैर से मार देता हूँ लात कि नीचे देखो तो वो बांस की सीढ़ी जिससे चढ़ा हूँ छज्जे पे, वो सीढ़ी नज़र ना आए।
ओके।
तो मैं सीढ़ी अपने शहर से गिरा के आया था कि लौटने का कोई ऑप्शन छोड़ के नहीं आया था, जीना यहीं मरना यहीं सोच के आया था।
अच्छा। लौटना नहीं है, बस चलना है तो चलना है। जी।
तो मेरे पास ऑप्शन नहीं था कोई कि मैं कुछ और करूं, ना मैं कुछ और कर सकता हूँ।
जी जी।
यही कर सकता था और यही कर सकता हूँ, तो ईश्वर को भी देना पड़ा मजबूरी में।
अच्छा। मिला। जी। अच्छा सर, हम Gaon Wale Reporter हमेशा, मेरा एक स्लोगन है कि Gaon Wale Reporter मोहब्बत बांटते हैं, प्यार बांटते हैं। और गांव में दोस्त होते हैं जिनको यार बोला जाता है। आपके बहुत सारे यार होंगे जो आपके साथ होते होंगे, और जब यार मिलता है तो बचपना जग जाता है। तो कभी आपका कोई ऐसा यार मिला और उसके बाद आपको डायरेक्ट फिल्म में देखा, उसके बाद देखा अरे भाई साहब वो दीवानापन, वो क्रेज, तो आप कोई ऐसा कुछ ऐसी घटनाएं हो तो बताएं।
हाँ। ऐसा नहीं, मतलब जो मेरे दोस्त हैं वो मध्य प्रदेश में हैं, मैं यूपी में रहा कम हूँ, यूपी छुट्टियाँ मनाने आता तो मध्य एमपी में रहा हूँ।
अच्छा। अच्छा, यूपी में रहे का। जी।
तो एमपी में जब उन लोगों के एमपी एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर भोजपुरी नहीं लगती, जहाँ भोजपुरी थिएटर में नहीं लगती।
जी जी। हाँ, थिएटर में नहीं लगती।
<laughs> मुंबई गुजरात के बाद वो एमपी जंप करके सीधे यूपी पहुँचती है।
जी।
तो उनको समझ में नहीं आता था कि क्या है ये।
जी जी जी।
उन लोग जब फिल्में देखते हैं या उनको पता चलता है तो बड़ा प्राउड फील करते हैं और फिर वो बताते हैं लोगों को कि ये हमारा दोस्त है, और अच्छा लगता है उन लोगों को।
हाँ। हाँ।
किस्से तो इस तरीके से बहुत सारे होते हैं, लेकिन हाँ ये है कि आज वो फ़ख्र करते हैं इस बात पे कि ये हमारा, हाँ ये हमारा दोस्त है ये।
हाँ, कहीं ना कहीं नाज होता है आप।
हाँ
बहुत सारे पूर्वांचल के कलाकार, चाहे वो कहीं के भी रहने वाले हों, आपको फॉलो करते हैं, आप उनके लिए प्रेरणा है और आपकी तरह एक नामचीन कलाकार बनना चाहते हैं, तो Sanjay Pandey जी का क्या संदेश रहेगा कि वो लोग फ्यूचर में फिल्म इंडस्ट्री में कुछ अच्छा कर सकें?
भैया, मैं हर इंटरव्यू में कहता हूँ, हालांकि मेरे कहने का कोई मतलब होता नहीं है, आज की पीढ़ी बड़ी जल्दी में है गुरु, बहुत जल्दी में है।
बड़ी जल्दी में है।
वो वो पैकेट चाहती है वो कि एक पैकेट खोलो, उसमें से एक्टिंग की पुड़िया निकले और खाऊं, पानी पीऊं और एक्टर बन जाऊं।
हाँ। बस शॉर्टकट में।
हाँ, वो पैकेट खोज रही है। उसे साल भर दो साल भर हम लोगों ने दस दस साल दिया है, धैर्य नहीं है।
धैर्य नहीं है।
फास्ट फूड के दौर की जनरेशन है ये, इनको दो मिनट में मैगी चाहिए, तो मैगी दो मिनट में बनती है, कलाकार दो मिनट में नहीं बनता।
दो मिनट में मैगी चाहिए। कलाकार तो नहीं बनेगा।
कलाकार दो मिनट में नहीं बनता, कलाकार को सालों लगते हैं और फिर बम्बई जाके गाली देते हैं कि अरे हमको रोल नहीं मिला। Facebook पे लिखते हैं एक मौका मिल जाए। मेरा तो कभी कभी मन करता है जितने लिखते हैं ना इन सबको अपने खर्चे से बुला लूँ मुंबई, और फिर मतलब बोलूँ कि अब चलो आओ एक्टिंग करो बेटा, और नहीं कर पाए तो उसके बाद की सज़ा खुद तय कर लो।
अच्छा। हाँ, तब दवाई कराएं।
आसान नहीं है ना, मजाक लगता है लोगों को।
अच्छा सर, अभी आप लोग एक्टिंग वर्कशॉप भी कुछ चालू किए हैं आपकी टीम?
हमारा क्लासेस भी चलती हैं, आते नहीं है लेकिन उसमें लोग, नहीं नहीं, उनको पुड़िया चाहिए, क्या बोला उनको प्रॉमिस करो कि इसमें आने के बाद रोल मिलेगा हमको, खुद कुछ नहीं करना है, वो चम्मच लेके खिला दो मुँह में बस।
हाँ, तो वो क्या आते नहीं हैं लोग? हाँ। अच्छा, फिल्म इंडस्ट्री चाहे बॉलीवुड की हम बात करें, बॉलीवुड के बाद अगर रीजनल इंडस्ट्री में सबसे बड़ी इंडस्ट्री भोजपुरी है, सबसे ज़्यादा हमारे पास दर्शक है, फिर भी सर हम आ, बेहतरीन और शानदार फिल्में और कुछ एंटिक क्यों नहीं कर पा रहे हैं, ताकि वहीं साउथ, मलयालम, कन्नड़ की तमाम छोटे जगहों पे, छोटे क्राउड में भी बेहतरीन फिल्में बनती है।
हाँ,
भोजपुरी में ऐसा कुछ नहीं है, हम सिंगल थिएटर पे अटके हैं, ऐसा क्यों? इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, ताकि आपका बड़ा एक्सपीरियंस रहा है।
समस्या पे जाए तो समाधान निकलेगा।
जी।
समस्या ये है कि भोजपुरी में 95% लोग बाय चांस है, not by choice,
अच्छा, by chance.
By chance है।
मैं खुद बाई चांस हूँ, भोजपुरी में चॉइस नहीं थी कभी।
अच्छा है।
95% लोगों की चॉइस भोजपुरी नहीं है। इस सच को वो स्वीकार करें या ना करें, यही सत्य है।
यही सत्य है।
तो जिस इंडस्ट्री में आप बाई चांस हैं उसमें गुजारा बसारा कर रहे हैं, सब लोग अपने अपने हिसाब से चल रहा है सबका।
अच्छा।
हाँ, हम हिंदी देखते हैं, हम तो हिंदी में रहते हैं। भोजपुरी एक इकलौती इंडस्ट्री है जो मुंबई में रहती है,
मुंबई में रहती है जी।
बाकी इंडिया की सारी इंडस्ट्री अपने अपने कैपिटल में है।
जी जी, कैपिटल में है।
बंगाली कलकत्ता में है, तमिल चेन्नई में है, तेलुगु हैदराबाद में है, सब जगह सब है।
चेन्नई।
मुंबई भोजपुरी इकलौती इंडस्ट्री जो मुंबई में रहती है, जिसके ऑफिसर्स मुंबई में है, उसके बाद भी हम सबसे पिछड़े हुए हैं।
सबसे पिछड़े।
ये सोचने की बात है। तो वही बात है कि इसमें सब बाई चॉइस नहीं है, बाई चांस है। हम, मुझे भी हिंदी में काम मिलता तो मैं भोजपुरी में नहीं आता।
यही रीज़न है।
मुझे भोजपुरी में आसानी से काम मिला, सम्मान मिला, मैं भोजपुरी में रम गया। लेकिन आज भी मन के किसी कोने में है कि हिंदी फिल्म मिलेगी तो करूँगा, ये सबके मन में है।
अच्छा।
उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ जो हाँ कहीं ना कहीं है।
सबके मन में है कहीं ना कहीं।
और जिनको हम क्या बोले, बहुत सारी चीज़ें हैं, अहंकार बहुत है, ईगो के टकराव बहुत है, बैठ के कोई डिस्कशन नहीं होता किसी का किसी से, सब एक दूसरे की टांग खींचने में लगे रहते हैं।
अच्छा। हाँ।
यहाँ पे छोटा सा कुआं है, उसी में लड़ मर रहे हैं आपस में सब।
पॉलिटिक्स ज़्यादा है तो। तो ये सत्तर करोड़ की जनता के कोऑर्डिनेशन वाली टीम है भोजपुरी इंडस्ट्री, फिर भी क्यों इतनी कुएँ वाली हरकत है सर?
ऐसे ही चलेगा, ऐसे ही चलेगा।
ऐसे चलेगी क्या लगता है फ्यूचर क्या होगा?
राम भरोसे हिंदू होटल। फ्यूचर बदलेगा, बस स्पीड धीमी है, बदलाव तो हर जगह होता है।
हम लोग जी।
मतलब वो तो कहते हैं ना कि घूरे के भी दिन फिरते हैं, फिर तो ये भोजपुरी इंडस्ट्री है, दिन तो उसका भी फिरेगा और फिर रहा है।
हाँ।
सबसे बड़ी बात, सैटेलाइट पे आने से दिन फिर रहा है।
फिर रहा है।
अगर हम थिएटर में ही होते तो हम अब तक और कुछ डुबा चुके होते।
हम लोग मल्टीप्लेक्स में क्यों नहीं आ पा रहे हैं सर?
कोई प्रयास ही नहीं कर रहा है ना, किसको पड़ी है जो प्रयास।
कोई प्रयास नहीं।
इंडस्ट्री हीरो बदलता है, विलन नहीं बदलता।
जी।
आप एक बात समझ लीजिए, निर्देशक और हीरो दो ही हैं जो चेंज कर सकते हैं, और ये दोनों को कोई कुछ नहीं पड़ी है।
हाँ।
हीरो को पैसा मिल रहा है, वो काम कर रहा है, बदलने बदलने कौन जाए महाराज।
और हीरो आपस में लड़ाई भी तो कर रहे हैं आजकल।
वो बड़ा व्यक्तिगत है मामला, उस बारे में नहीं बोलना चाहता मैं कुछ।
व्यक्तिगत है। खैर हम लोग भोजपुरी भाषा से आपको कितना लगाव है? ताकि आपने बोला मुझे फिल्म इंडस्ट्री में हिंदी में भी काम मिले तो मैं फर्स्ट उसको करूँगा, लेकिन भोजपुरी भाषा से कितना लगाव है?
ऑब्वियसली करूंगा। भोजपुरी भाषा से बहुत लगाव है, क्योंकि ये मेरी माँ की ज़ुबान है, माँ की माँ बोली जिसे हम बोलते हैं, मदर टंग इंग्लिश में।
जी। जी।
तो मातृभाषा है मेरी, ये मेरी माँ बोला करती थी, तो मेरे लिए लगाव है। देखिए वो वाली बात है कि हम आए तो बेमन से ही थे इंडस्ट्री में, अब मन लग गया है,
जी जी। मन लग गया, प्यार मिलने लगा लोगों का।
अब मिलने लगा प्यार, अब मन लग गया है। अब मैं ये नहीं कह सकता कि मुझे भोजपुरी से लगाव नहीं है, पर आया तो बेमन से था मैं भी, जैसे बहुत सारे लोग आए थे।
अच्छा। बस शादी हुई कहीं ना कहीं और फिर प्यार धीरे धीरे बढ़ता चला गया।
हाँ, शादी हुई, प्यार हो गया, हाँ, वही बात है।
तो हमारे जो तमाम दर्शक हैं उनसे आपका क्या संदेश रहेगा, क्या कहना चाहेंगे सर?
दर्शकों से यही कहना है कि भैया अब फिल्में देखिए, अब आपके लायक फिल्में बन रही हैं। अब ऐसा नहीं है कि आपको चैनल बदलना पड़ेगा, अब ऐसा नहीं है कि आपको बगल अगल झांकना पड़ेगा किसी सीन में। अब आप खुल के फिल्म देख सकते हैं टीवी पे, वैसी फिल्में बन रही है और इसके लिए आपने मजबूर किया है, क्योंकि जब सिनेमा आपके हॉल में, आपके रूम में, आपके ड्राइंग रूम में पहुंचा, तब ये भोजपुरी में हम भी मजबूर हुए कि अब कुछ चीज़ें खुद कट करो, वरना चैनल बदलेंगे लोग तो हमारा भविष्य भी बदल जाएगा।
हम्म।
तो अब अच्छी फिल्में आ रही हैं, आप देखिए, मज़ा आएगा आपको।
Gaon Wale Reporter के लिए क्या कहेंगे सर आप?
आप अच्छा, मैं, मैं आपसे पहले ही मुलाकात किया हूँ और अच्छे सवाल करते हैं, आपकी तैयारी, आपकी जानकारी Bhojpuri को लेकर अच्छी है, सिनेमा को लेकर अच्छी है, इस बात के लिए बधाई।
जी। Thank you
और मुझे लगता है कि मैं इस मीडिया में, इस पत्रकारिता में आप बहुत आगे जाएंगे।
सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो Sanjay Pandey जी से मिलके बड़ा अच्छा लगा और मज़ा आया। बिंदास और बेजोड़ कलाकार थे। और Gaon Wale Reporter को देखते रहिए, अपना प्यार बनाए रखिए। ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए। नमस्कार।